कि दोस्तो आज हम problem solving के बारे में बात करेंगे कोई भी problem को solve करने के लिए सबसे जरूरी चीज क्या है सबसे जरूरी चीज यह है कि आपको सही माइने में problem को define करना है आपको सही माइने में जानना है कि problem क्या है exactly क्या problem में उसको जानना सबसे important है कोई भी problem solve करना है तो सबसे पहले यह समदना जरूरी है कि सही में आपका problem क्या है यह हम कैसे कर सकते हैं एक example लेते हैं कि आपके machine में आपके containers break हो रहे हैं आपका automatic machine है जिसमें से हर minute कुछ number of containers निकल रहे हैं और उसमें से कुछ container break हो रहे हैं तो कोई भी बोलेगा आपका operator बोलेगा कि इस machine में container breaking का problem है तो क्या सही में यही problem है मैं बोलूंगा नहीं क्यों कि container break होना वो तो problem का outcome है एक लक्षण है उसका symptom है वो problem नहीं है container break हो रहा है वो problem नहीं है वो problem का outcome है हो सकता है कि आपका machine का change part बराबर से set नहीं हो हो सकता है आपकी machine की speed सही नहीं आपने जो उसकी जरूरी speed होनी हो उससे ज्यादा speed पर चला रहे हो हो सकता है कि आपका machine का parts बहुत पूरा नहीं हो हो सकता है कि container जो आए है उसकी size में कुछ change हो तो यह सारे changes है यह सारे root causes हो सकते है कि जिस बज़े से container break हो रहा है तो इस case में क्या बोलेंगे problem container break हो रहा है वो problem है कि machine में सही कुछ गरबड़ है या container में सही में कुछ गरबड़ है वो problem है तो यह समद्दा जरूरी है तो सबसे पहले जब भी आपकी रूतिन लाइफ में जब कुछ प्रॉबलम आता है जब कोई बोलता है कि ऐसा हो रहा है तो आप उसके पीछे का कारण समझेका ट्राइ किजिए क्या सही में जो बोला जा रहा है वो प्रॉबलम है कि उसके पीछे का कुछ अलग ही करण है, दूसरा एग्जमपल लेते हैं, normal like example लेते हैं कि आप अपनी गाड़ी start करने गए और गाड़ी चालु नहीं हो रही है, आपका auto start बाइक है रही है आप चालु करने गए और बाइक चालु नहीं हो रहा है, तो क्या हो सकता है, बाइक चालू नहीं हो रहा है वो प्रॉब्लम है नहीं वो तो प्रॉब्लम का लक्षन है प्रॉब्लम क्या है हो सकता है गाड़ी में पैट्रोल खतम हो गया हो हो सकता है उसकी बैटरी डाउन हो गई हो हो सकता है उसका starter काम ना कर रहा हो हो सकता है उसका spark plug काम ना कर रहा हो तो यह सारे उसके पीछे के reasons है जिसकी बज़े से आपका बाई किया कर आपकी चालू नहीं हो रही है इसी thought process से आप काम करें जब भी आपको problem आता है तो आप यही अब करेंडिन की थाड़ प्रोसेस लगा है कि जो मुझे बोला जा रहा है जो सामने दीख रहा है वह लखसन है वह फूट प्राब्लम नहीं है कि आपके प्रोड़क का इचम्होंग हो गया अब बना रहें आपका प्रोड़क का कलर होना बना रहे थे प्रोड़क्ट बन रहा था तो उसमें जो टेंपरेचर रखना चाहिए यह नहीं रखा है जितने टाइम के लिए उसको मिक्स करना चाहिए उसे ज्यादा टाइम या उसे कम टाइम मिक्स किया है कुछ डालना भूल गए है यह सब जो चीजे हैं वह उसके पीछे के रियल रिजन से रियल प्रॉब्लम से जब भी आप काम करते हो तो यही दिमाग में रखिए यही धान में रखिए कि जो सामने दीख रहा है वह सकता है कि वह प्रॉब्लम नहीं है वह जसका लक्षण है जैसे हमको गभी गभी बुखार आता है तो बुखार आना प्रॉब्लम नहीं है हो सकता है कि आपके बॉड बोड़ी रियक्ट कर रही है और आपको बुखार आ रहा है हो सकता है कि आपके बॉड़ी पे बैक्ट्रेयल एटेक हुआ हो तो बैक्टेरिया को रिमू करने के लिए बॉड़ी ने अपना टेंपरेचर बढ़ाया है तो यह सब उसके साइन्टिफिक रीजन से बुखार प्र को प्रॉब्लम है नहीं हो सकता है उसमें से गया सм 두rus हो सकता है उसका सपरiva से काम नहीं कर रहा हूं नहीं तो यह सारे क्व жд है कि इसके बज़से कूलिंग नहीं आ रहा है तो कुलिंग ना शर्जिंग लक autumn भॉद्लम काुदसर्सलग है ऑनठ च्शन घ्यांaskार बंद कर द तो रीजन के पीछे रीजन उसके पीछे के रीजन जब टूंड़ते जाते तो तब जाकर आपको परॉबल्म में मिलता इसके लिए क्या जरूरी इसके लिए जरूरी कि जब आपके पास कोई मिलतों आती है कि यह प्रोबलं आ है तो आप उसके सारे पहलुए द्धान दे शारे पैक्ट्स पर और पॉसिबल फैक्ट्स आपको कंसिडर करना है कि इस में क्या क्या गलत हो सकता है कि जिसके बज़े से प्रोब्लम हो सकता है उसके लिए simple इंपल टेक्निक्ट कोटिए कि आप सकते में कुछ तकलीप आप आप क्या इसको आसपास का वाटा वॉशंद हो गये थे जस्की कि बज़े से कुछ हो रहा है तो यह सब चीजे आपको ध्यान में रखनी है कि दूसरा एक आता है टेक्निक बोलते जिसको फाइवाइड अनलिसिस फाइवाइड अनलिसिस मतलब आपने पूछा कि ऐसा हुआ है तो पूछो क्यूं हुआ तो बोला इसकी बज़े से हुआ तो वो क्यूं हुआ तो वो उसके लिए हुआ तो ऐसे पूछते जाते कि यह क्यूं हुआ इसकी बज़े से हुआ तो वो क्यूं हुआ तो उसकी बज़े से हुआ जब आप ऐसे पांच-छे क्वेस्टन पूछते तो आपको सही में आप एक निर्णाय पर पहुंचते हैं कि सही प्लाइट में आसमान में ऊड़ रही है और जो पाइलोट के आगे का जो काच होता है जो हम विंड बोलते है जो व्यू ग्लास होता है वो एक काच टूटके निकल गया अब इसके एनालिसिस हुआ इसका root biological analysis हुआ sap expert उसमें जूट गए और आपको surprise लगेगा कि finally क्या reason था reason यह था कि जब उसका एक pre anti maintenance होता है रूटीन maintenance होता है तो जब उसका routine maintenance हो रहा तो पता चला कि वह glass में थोड़ा lose है क्योंकि एक screw उसका बराबर से ओद्रा डीला हो गया थे तो उसका प्र्वों मिकान अथा उसका तो नो पर गया ईक रंच पुनिक अर्ड स्क्रुना हं गया और उसके उसका धूरे मौडर्थ करना थे तो उसका जून करना थे तो उसका फ्रीम अलगत यह अम Monday हो एथन क्तुर उसके ऐसे लगा का नंबर का दूसक्रा सुरू लगाना होता है जो मिकरीक ने किया किया उसने विज्योली चेक किया किये और यह सही दिख रहे तो उसने लगा दिया लेकिन साइस नंबर में अच नहीं किया उसकी बज़े से क्या हुआ कि जो दूसक्रा सुरू नया लगा उसमें 0.5 mm का फरक था बड़ी दूरगटना होने से बज गई बट आप सोची एक छोटी सी गलती 0.5 mm का एरर आपको जीवन या मृत्यू के बीच में लाके खड़ा रख सकता है तो मेरे यह वीडियो का परपस यह है कि जब भी आपके सामने प्रॉब्लम आता है लाइफ में कंपनी में पर्सनल में बिद्नेस में तो आप उसको उपर उपर से ना देखें आप उसके पीसे के रिजन को टूड़े और फिर वह रिजन पैक्ट करें तो आपका प्रॉलम हमेशा के लिए सौल होगा आप उपर उपर से एक्ट करें के तो बार-बार आता रहेगा यही मेरा मैसेज है यह वी थैंक यह वरी मुच पर लिसलिंग गुद्बाइ